सात राज्य, तेरह सीट। विधानसभा उपचुनाव रिजल्ट का पूरा अंकड़ अलग अलग राज्यों में पार्टियों का क्या है स्कोर कार्ड? दरअसल देश में उनतालीस दिन बाद एक और चुनावी नतीजे आए हैं। ये नतीजे विधानसभा उपचुनाव के हैं, जो सात राज्यों की तेरह सीटों के हैं। लोकसभा चुनाव के परिणाम के बाद सत्ता के इस नंबर गेम को सियासत के फिटनेस टेस्ट के तौर पर देखा जा रहा था। सवाल था, इंडिया गठबंधन एनडीए पर भारी पड़ेगा या लोकसभा चुनाव में जीत के बाद एनडीए को उपचुनाव के नतीजों का बूस्टर डोज मिलेगा? और अब इन सवालों के जवाब देश को मिल गए हैं। जी हाँ, सबसे पहले सियासी स्ट्राइक रेट पर एक नजर डालते हैं। जिन सात राज्यों की तेरह सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव हुए थे, उनमें से सिर्फ दो सीट पर एनडीए को जीत मिली, जबकि इंडिया को दस सीट पर जश्न मनाने का मौका जनता ने दिया। इसके अलावा एक सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार को भी जीत मिली है। उसकी कहानी भी बहुत दिलचस्प है। उपचुनाव में एनडीए को दो सीट मिली है। इस तरह से इसका स्ट्राइक रेट करीब पंद्रह फीसद के आसपास है, जबकि विपक्षी इंडिया गठबंधन ने पचहत्तर फीसदी के धुआंधार स्ट्राइक रेट से इस परीक्षा को पास किया है। अलग अलग राज्यों में पार्टियों का स्कोर कार्ड कैसा रहा? सबसे पहले बात मध्य प्रदेश की कर लेते हैं, जहां से बीजेपी के लिए एक शुभ समाचार आया है, क्योंकि उसने कांग्रेस के गढ़ कहे छिंदवाड़ा लोकसभा क्षेत्र में शामिल अमरवाड़ा सीट जीत ली है, जो कभी कांग्रेस के पास हुआ करती थी। बीजेपी को सबसे बड़ा झटका पश्चिम बंगाल में लगा है, जहां चार सीट पर उपचुनाव में ममता बनर्जी की टीएमसी ने क्लीन स्वीप कर लेके बीजेपी को क्लीन बोल्ड कर दिया है। इनमें से तीन सीट ऐसी थी जो पहले बीजेपी के पास थी। सबसे बड़ा खेल Bihar में हुआ है, जहां जेडीयू और आरजेडी देखते रह गए और बाजी निर्दलीय उम्मीदवार ने मार दी। तेरह में से इकलौती ऐसी सीट है जहां निर्दलीय की सत्ता आई है। पंजाब में एक सीट पर हुए उपचुनाव में झाड़ू का जादू चल गया और जालंधर पश्चिम विधानसभा सीट पर आम आदमी पार्टी को बड़ी जीत मिली है। इसके अलावा तमिलनाडु के विक्रवंदी विधानसभा सीट इंडिया गठबंधन की डीएमके के पास गई है। साथ ही जाने कि बंगाल में टीएमसी की दीवार और मजबूत हुई है या नहीं, इस पर भी बात करते हैं। दरअसल तेरह सीटों वाले इस उपचुनाव में सबसे ज्यादा चौंकाने वाले नतीजे जिस राज्य से आए हैं वो है पश्चिम बंगाल, जहां दो हज़ार इक्कीस में हुए विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने तीन से सतहत्तर सीट का सफर तय किया था, लेकिन चार सीटों के इस उपचुनाव में उसके लिए संकेत अच्छे नहीं हैं। उपचुनाव के नतीजे बता रहे हैं कि बंगाल में टीएमसी की राजनीतिक दीवारों का जोड़ और मजबूत हो गया है। मानसिक तला सीट से टीएमसी की सुप्ति पांडे बासठ हजार से ज्यादा वोट से जीती। ये सीट टीएमसी के पास ही थी। रायगंज सीट से टीएमसी की कृष्ण कल्याणी ने बीजेपी कैंडिडेट को पचास हजार सतहत्तर वोट से हराया। बागदा में ममता बनर्जी की उम्मीदवार मधुपर्णा ठाकुर ने तैंतीस हजार चार सौ पचपन वोट से जीत हासिल की। रानाघाट दक्षिण में भी कमल मुरझा गया है। टीएमसी के मुकुटमणि अधिकारी ने बीजेपी कैंडिडेट को उनतालीस हजार वोट से हराया।
वहीं बता दें कि Bihar की रुपौली में निर्दलीय ने पलटा गेम। Bihar की रुपौली विधानसभा सीट की बात करना भी जरूरी है, क्योंकि इस उपचुनाव में सबसे बड़ा खेला इसी सीट पर हुआ है, जहां जेडीयू ने अपने सिलेबस में आरजेडी के कैंडिडेट की और आरजेडी ने अपने सिलेबस में जेडीयू की तैयारी की थी, लेकिन परीक्षा में निर्दलीय कैंडिडेट आ गए, यानी जेडीयू और आरजेडी देखते रह गए और सीट निर्दलीय उम्मीदवार के पास चली गई, जहां से शंकर सिंह को 8000 से ज्यादा वोट से जीत मिली, जबकि जेडीयू के कलाधर मंडल दूसरे और आरजेडी की बीमा भारती तीसरे नंबर पर रही। रुपौली में सभी जातीय समीकरण ध्वस्त हो गया। जी हां, कभी कोसी के इलाके में नॉर्थ लाइब्रेशन आर्मी चलाने वाले शंकर सिंह ने Bihar के सभी सियासी दिग्गजों को मात देते हुए रुपौली विधानसभा का उपचुनाव जीत लिया है। अब इनको देखते हुए लोकसभा चुनाव के बाद पहले चुनावी नतीजों में क्या संकेत है, ये रिजल्ट क्या संकेत देते हैं, इन सब सवालों का जवाब भी जान लेते हैं। दरअसल इंडिया गठबंधन की सत्ता कई राज्यों में पहले से और मजबूत हुई है। तेरह विधानसभा सीटों के परिणाम बीजेपी के लिए मंथन का विषय है। यूपी में दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव से पहले बीजेपी के लिए खतरे की घंटी। पश्चिम बंगाल में दीदी के सियासी किले की मजबूती बरकरार। उत्तराखंड के लोकसभा चुनाव में क्लीन स्वीप के बाद विधानसभा उपचुनाव में हार बीजेपी को झटका। अयोध्या के बाद बद्रीनाथ में हार, कांग्रेस को बीजेपी पर कटाक्ष का मौका मिलेगा। एमपी की अमरवाड़ा सीट कांग्रेस से छीनकर बीजेपी ने बताया एमपी का किला सौ फीसदी मजबूत। अब इस पूरी अपडेट पर और पूरी जानकारी पर आपका क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा।